नमस्कार दोस्तों आज हम इस विडियो में शाओमी रेड्मी A3 वर्सस रियर्मी C675G का फुल डेप्थ कंपारिसन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको विडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो रेड्मी A3 में 6.63 इंच जबकि रियर्मी C675G में 6.52 इंच की लेंथ मिलती है जो की रेड्मी A3 से कम है Width की बात करें तो Redmi A3 में 3 इंच जबकि Realme C675G में 2.99 इंच की Width मिलती है जो की सेम जैसी ही है बात करें थिकनेस की तो Redmi A3 में 0.33 इंच जबकि Realme C675G में 0.31 इंच की थिकनेस मिलती है अब बात करते हैं वेट की तो Redmi A3 में 193 इंच जबकि Realme C675G में 190 इंच की देखने को मिलता है जो की सेम जैसा ही है चलिए अब हम डिस्प्ले की तुलना करते है डिस्प्ले टाइप की बात करें तो दोनों फोन में सेम ही इस LCD की डिस्प्ले मिलती है अस्पेक्ट रेशियो दोनों फोन में सेम ही 20 रेशियो 9 मिलता है डिस्प्ले साइज की बात करें तो Redmi A3 में 6.7 इंच जबकि Realme C675G में 6.72 इंच इंच मिलती है डिस्प्ले रेजलूशन Redmi A3 में 720x1650PX HD+, और Realme C675G में 1080x2400PX FHD+, मिलता है Screen to Body Ratio, Redmi A3 में 83.14 प्रतिशत जबकि Realme C675G में 86.58 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI Density की तो, Redmi A3 में 279 पिक्सेल प्रति इंच जबकि Realme C675G में 392 पिक्सेल प्रति इंच मिलती है अब देखते हैं Display के अन्य Features यानि विशेशताएं की जो की Mobile Phone का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सब के पसंदीदा Features कैमरा की दोस्तों, सबसे पहले बात करें Main Camera की तो, Redmi A3 में 2 Camera देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera देखने को मिलता है और Realme C675G की बात करें तो इसमें भी हमें 2 Camera देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera और आखिर में Depth Camera देखने को मिलता है बात करें विडियो कैमरा की तो दोनों फोन में 8 different type के features मिल जाते हैं अब बात करें front camera यानि की selfie camera की तो दोनों फोन में single camera देखने को मिलता है जिसमें की 5 different features मिलते हैं आए अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU और RAM की जानकारी देखेंगे hardware में सबसे पहेले CPU जो की speak के हिसाब से देखा जाए तो फोन में सबसे important part है उसकी details देखते हैं GPU की बात करें तो Redmi A3 में PowerVR GE832 न जबकि Realme C675G में Mali G57MC2 मिलता है चिपसेट की बात करें तो Redmi A3 में MediaTek Helio G36 और Realme C675G में MediaTek Dimensity 6100 Plus मिलता है बात करें RAM की तो Redmi A3 में 3 option देखने को मिलता है जिसमें 3GB, 4GB, 6GB की RAM मिलती है जबकि Realme C675G में 2 option देखने को मिलता है जिसमें 4GB, 6GB RAM मिल जाती है बात करें internal memory जिसको हम storage भी कहते हैं वो Redmi A3 में 2 विकल्क देखने को मिलता है जिसमें 64GB, 128GB की storage मिलती है जबकि Realme C675G में एक ही विकल्क देखने को मिलता है जिसमें 128GB storage मिल जाती है expandable memory की बात करें तो Redmi A3 में up to 1TB जबकि Realme C675G में up to 2TB है operating system दोनों phone में Android V13 देखने को मिलती है बाटरी की बात करें तो दोनों phone में 5000mAh देखने को मिलती है अई अब main feature को देखते हैं colors की बात करें तो Redmi A3 में 3 colors जबकि Realme C675G में 2 colors option मिलते है सब information देखने के बाद बात करें price की तो Redmi A3 में 3 variant देखने को मिलते है जो की 3GB RAM 64GB storage के साथ 7,299 रूपीज 4GB RAM 128GB storage के साथ 7,999 रूपीज 6GB RAM 128GB storage के साथ 8,999 रूपीज में मिल जाता है वही अगर बात करें Realme C675G की तो उसमें 2 variant देखने को मिलते हैं जो की 4GB RAM 128GB storage के साथ 12,689 रूपीज 6GB RAM 128GB storage के साथ 14,999 रूपीज में मिलते है दोस्तों अब बात करते हैं prans and cons यानि की फायदे और नुकसान की तो Xiaomi Redmi A3 में 8,5 और 6 नुकसान देखने को मिलता है जबकि बात करें Realme C675G की तो उसमें 8,5 और 5 नुकसान देखने को मिलता है Finally बात करें है result की तो डिस्प्ले में दोनों फोन सेम ही है Main camera में Realme C675G आगे है Front selfie camera में दोनों फोन सेम ही है Performance में Realme C675G आगे है दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं पहले competitor phone की बात करें तो उसमें Nothing phone 2A 5G है दूसरा Samsung Galaxy M14 4G है तीसरा Oppo K12X 5G है और last competitor phone की बात करें तो उसमें Realme Nazo M65 5G है और ये सारे phone की details आपको description में मिल जाएगी प्रियो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो कृप्या से लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना न भूले